चाहिए। मैं तो यही करता था, तब जाके मैं बच पाया था एंडिंग में, जब वो सिलेबस एक बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था और हम कोप अप नहीं कर पा रहे थे। तो कई बच्चे नहीं कर पाए, हम कर पाए क्योंकि हमने पहले, तो ये टेक्निक तो अप्लाई करनी ही करनी है।
Topper.
So hello everyone, welcome back. तो मेरा नाम है Parth Goyal और मैं एक एमबीबीएस स्टूडेंट हूँ उस वक्त। तो अक्षय ने मुझे इतने कॉल किए, इतने कॉल किए कि मुझे वीडियो बनानी पड़ी आखिर में जाके, इतना इसने फोर्स किया मेरे को। तो मैं थोड़ा अपने बारे में बता देता हूँ, मैं भी अक्षय ने भी बता रखा हो। तो मेरी NEET में ऑल इंडिया रैंक 223 थी और साथ ही साथ मैंने जेई एडवांस भी क्लियर किया था with a decent rank of 5000 all India rank. तो आज हम डिस्कस करेंगे इलेवन ट्वेल्थ में आपको क्या करना चाहिए एक अच्छी रैंक लाने के लिए, एक अच्छा कॉलेज मिलने के लिए।
यार क्या हाल चाल, ये कंप्लीट टू ईयर प्लान वीडियो है, ये कोई टॉपर्स इंटरव्यू नहीं है, यहाँ पे कोई पॉडकास्ट नहीं चल रहा है, कुछ बातचीत नहीं चल रही हम दोनों के बीच। मैंने क्वेश्चंस बनाकर भेजे थे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एफएक्यूज हर बच्चे के दिमाग में आते हैं इस दो साल की जर्नी में, और उसका कंप्लीट आंसर किया है पार्थ ने, डिटेल्ड आंसर दिया है पार्थ ने सारे क्वेश्चंस का, और इस वीडियो में सारे क्वेश्चन से तुम्हारे आंसर मिलने वाले हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूं ये वीडियो प्लीज ध्यान से देखना, नहीं देखना है तो ध्यान से बस सुनो बैठ के कि क्या क्या आंसर हैं, क्योंकि और क्वेश्चंस तुम लिख सकते हो, ये आंसर तुम पॉइंट में लिख सकते हो। साल भर तुम बिता दो स्ट्रेटजीज देखने में, वीडियोस देखने में, तो NEET नहीं निकल पाएगा यार। क्योंकि अगर हम रियलिटी की तरफ जाएं तो तुम देख सकते हो कि सोलह से सत्रह लाख लोग देते हैं, उसमें से फोर्टी वन थाउजेंड कुछ गवर्नमेंट सीट्स हैं। बात सिर्फ सीट्स की नहीं, बात तुम्हारे दो साल की है, तुम्हारे ड्रीम की है। तो ध्यान से ये पूरा वीडियो देखना to become zero to hero. यार पूरा हमने रिकॉर्ड कर लिया वीडियो, और इस वीडियो में पूरे क्वेश्चन आंसर्स हैं from your class eleventh preparation. Class twelfth में जाओगे, क्लास ट्वेल्थ खत्म होगा, उसके बाद टाइम मिलेगा, फिर NEET आएगा, तो पूरे क्वेश्चन आंसर्स हैं जो जो क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आएंगे। बट उसके पहले यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डमी स्कूल लें या फिर प्रॉपर स्कूल। जिन्होंने अभी स्कूल नहीं लिया उन्हें मैं बता दूं सबसे पहले कि डमी स्कूल वो होता है जहां पर तुम बहुत ही कम अटेंडेंस जानी होती है, सिर्फ एग्जाम देने जाना होता है, समझे, बहुत ज्यादा कम अटेंडेंस। तो तुम अगर पता करोगे अपने शहर में तो आसपास डमी स्कूल्स मिल जाएंगे, स्कूल से तुम्हें बात करनी होगी। प्रॉपर स्कूल वो जहां तुम्हें सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस चाहिए अपने बोर्ड एग्जाम्स के लिए। डमी स्कूल में तुम्हारा टाइम बच जाता है अपने एग्जाम प्रिपरेशन के लिए, कोचिंग में टाइम दे सकते हो ज्यादा।
इसके बाद एक क्वेश्चन है कि डमी स्कूल या प्रॉपर स्कूल। तो dummy school is the best अगर आप एक प्रॉपर कोचिंग में जा रहे हो। स्कूलों में कुछ नहीं होता, टाइम वेस्ट होता है मोस्ट ऑफ द टाइम, वो फालतू चीज़ें प्रैक्टिकल कॉपी वगैरह ये सब तुम्हें स्पेशली अभी तो नहीं करना है, अभी तो केवल पढ़ाई पर फोकस करना है। ये सब चीज़ें कॉलेज में आके कर, करना होती हैं, वो फालतू होती हैं हालांकि, लेकिन अभी तुम्हें कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे और रिमेम्बरिंग पे फोकस करना है, ठीक है। अभी तुम्हें आलतू फालतू चीज़ों में कि चार्ट बना रहे हैं, उसको कागज़ को ऐसे चिपका रहे हैं ऐसे दीवार पे और उसमें नाम लिख रहे हैं और कंपटीशन हो रहा है, आर्ट एंड क्राफ्ट चल रहा है, वो सब नहीं करना है अभी।
यार वही बात मैं भी कह रहा हूँ कि अभी तुम्हें अगर तुम्हें सच में NEET करना है, NEET पर फोकस करना है, तो अभी स्कूल्स के जो फालतू अभी जो ज़्यादा प्रेशर आ जाता है, स्कूल की कॉपी बनाओ, ये कॉपी वो कॉपी सजाओ, बैठ के स्कूल के नोट्स बना रहे हैं, कोचिंग के नोट्स, तो इतना ज़्यादा लोड नहीं लेना है। एक एम रखो, एक एम पर ही फोकस करो, ज़्यादा टाइम उस पर ही दो। और नोट्स को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात पार्थ ने भी कही थी, तुम भी सुन लो।
नोट्स बनाते थे, हमारे टीचर से दिखाते थे, ये देखो ये लड़की ने इतना अच्छे नोट, सुंदर सुंदर अलग अलग कलर और पेन से नोट बनाए हैं। रैंक आती नहीं थी, ठीक है, नंबर आते नहीं थे, हमसे आधे नंबर आते थे। तो कितने भी कलरफुल तुमने बनाए, हमारी जो रफ वाली नोट्स है वो तुमसे बेहतर है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं ना, तो ये इंपॉर्टेंट होता है।
यार यही यही बात मैं भी कह रहा हूं कि नोट्स में ज़्यादा वेस्ट मत करो टाइम, स्कूल की कॉपीज में ज़्यादा वेस्ट मत करो टाइम, थोड़ा जुगाड़ लगाओ, मार्क्स मिल जाएंगे कॉपीज के। और आगे नोट्स नहीं, हम बात करेंगे कि पार्थ ने कैसे बायो हैक और केम हैक बनाया था NEET के लिए। तो यार तुम सबके मन में भी सबसे पहला सवाल यही होगा कि हम बुक्स कौन सी यूज करें और क्या बुक्स यूज करें ऑथर्स की या फिर कोचिंग्स के मटेरियल्स यानी कि कोचिंग्स की मॉड्यूल्स यूज करें।
तो बेस्ट बुक्स की अगर हम बात करें तो मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई सारे बच्चों को नहीं पता होती कि देखो क्या होता है, जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं उनकी बुक बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज होती है पर्टिकुलर कंपटीशन के लिए। जैसे NEET की जो उनकी किताब होगी वो ऑप्टिमाइज रहती है काफ़ी ज़्यादा। बाकी जो हम ऑथर्स की बुक लेते हैं जैसे कि एस शर्मा, डी सी पांडे, ये इतनी ऑप्टिमाइज नहीं रहती है एक पर्टिकुलर एग्जाम को रिलेटेड। ये आईआईटी वाले भी लगाते हैं, NEET वाले भी लगाते हैं, तो ऐसा दिक्कत होता है। इसलिए मैं कहूँगा कि जितना हो सके अगर तो किसी कोचिंग का मॉड्यूल लेना, डीएलपी ले लो, तो उनकी मॉड्यूल काफ़ी इफेक्टिव होते हैं, क्योंकि उसमें एक स्ट्रक्चर्ड वे में सब चीज़ें दी हुई होती हैं जिस तरीके से एग्जाम में पूछी जानी होती है।
यार इस पॉइंट से मैं 100% अग्री करता हूं कि हाँ मॉड्यूल्स तुम्हारी बेटर होती है इस पर्टिकुलर किसी एग्जाम की प्रिपरेशंस के लिए, तो तुम मॉड्यूल्स ले लेना। और अगर सेकंड हैंड मॉड्यूल्स चाहिए तो, तो कुछ मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चेक कर लेना। और जो अगर तुम बात करो कि कुछ ऑथर्स की बुक्स की, तो पार्थ ने जो जो बुक्स रिकमेंड की वो ये सारी बुक्स हैं। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ तुम्हारे। अब यार अगला सवाल हमारा यही है कि is coaching necessary for NEET, और अभी तो ऑनलाइन करें या ऑफलाइन करें, अभी तो कोविड सिचुएशन भी है।
बिल्कुल सही बात है, कोचिंग नेसेसरी होती है। आप अकेले घर पे बैठ के NEET नहीं निकाल सकते हो, आपको कोई ना कोई तरीके से एक गाइडेंस चाहिए। और कोचिंग में अकेला टीचर नहीं होता, कोचिंग में आपके एक एनवायरनमेंट मिलता है, आपको एक शेड्यूल मिलता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, शेड्यूल और एनवायरनमेंट। भले ही आपके टीचर बेकार हो, मैं बता रहा हूँ पर्सनली मेरे कई सारे ऐसे सब्जेक्ट के टीचर थे ट्वेल्थ में, जैसे मेरे को Physics के जो टीचर थे मेरे को अच्छे नहीं लगते थे बिल्कुल भी, पर फिर भी मैं अच्छी रैंक फोड़ पाया। मेरे को तो अच्छे नहीं लगते थे, और हम लोग हमारे जूलॉजी के टीचर, टीचर ऐसे थे, हम लोग क्लास में टाइम पास करने आते थे उनके, लेकिन फिर भी मैं अच्छी रैंक फोड़ पाया। रीज़न बीइंग हमारी कोचिंग में एनवायरनमेंट अच्छा था, बच्चे भी अच्छे थे और साथ ही साथ में रेगुलर टेस्ट होते थे, शेड्यूल था एक फॉलो करने के लिए। लेकिन अगर आप अकेले पढ़ोगे तो वहाँ पे एक शेड्यूल नहीं होगा, तो आपको बहुत दिक्कत आएगी, आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं पीछे चल रहा हूँ या आगे चल रहा हूँ। फिर लास्ट में आप भगदड़ मचाओगे और वो पूरा आपका एक सत्यानाश हो जाएगा NEET का।
इसलिए किसी भी तरीके से ऑफलाइन ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन करो जो तुम्हें एक शेड्यूल दे, उस पर स्टिक रहो, तुम आराम से NEET निकाल पा रहे हो।
तो यार देखो, अभी तुम्हारे पास तुम्हारा इलेवेंथ स्टार्ट है, तुम इलेवेंथ के तुम्हारे ये जो दो क्वेश्चन थे प्राइमरी हमने पूछ लिए, बट अब ये इलेवेंथ का जो तुम्हारा ट्रांजिशन है टेंथ से, ये बहुत बड़ा ट्रांजिशन है, बहुत बड़ा सिलेबस तुम्हें सामने रखा हुआ मिल रहा है। यही इसी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है पार्थ का यार कि ये इंपॉर्टेंट है कि इलेवेंथ का सिलेबस कैसे कवर करें टाइम पे, क्योंकि 90% लोग के बैकलॉग्स बन जाते हैं।
आपको अभी आप जिंदा हो, अभी आपके पास समय है, समझो बात को, आपको अभी बैकलॉग नहीं लगाना है अपने ऊपर, ठीक है। मैं टीचर से आगे चलता था तो मैं चल सकता हूँ तो तुम भी चल सकते हो, कुछ ऐसा खास नहीं होता है, बस आ, करना होता है, पढ़ना होता है। जिस दिन तुम पढ़ने लग जाओगे बस उस दिन से तुम्हारा काम चालू हो जाएगा। और
यार प्लीज़, मेरे साथ भी हुआ था बैकलॉग्स वाला, बट प्लीज़ तुम class 11 सीरियसली लेना, और यही पार्थ ने भी कहा है, देख लो।
सो 11 में मैं तुम्हें बता दूं, अगर तुम किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से जुड़े होगे ऑफलाइन से स्पेशली, तो वो लोग क्या करते हैं कि शुरुआत में 11 बहुत स्लो करते हैं, बिल्कुल स्लो स्लो चल रही होती है, ठीक है, और फिर लास्ट में ऐसे घुमाते हैं, एकदम फास्ट एक्सेलरेट मार देते हैं, तो कई बच्चे कोप अप नहीं कर पाते हैं। हमें तक, मुझे तक दिक्कत आई थी, मुझे याद है स्पेशली जन दिसंबर से जैन के टाइम पर बहुत तेज़ी से सिलेबस भगाया गया था। आखिरी वाली जो सेकंड पार्ट होता है Physics का, पता भी नहीं चलता सेकंड वाली बुक कब ख़त्म हो गई। तो इसलिए शुरुआत से ही पढ़ो, और कोचिंग वाले तुम्हें थोड़ा सा ढीला छोड़ते हैं शुरुआत में, तुम्हें लगता है अरे वाह काम हो जाएगा, बस निकलने वाला है, यही तो अपना या NEET अपना नहीं। तो मैं साथ ही साथ में हम तो बल्कि तुम अपने आप से बोलो कि तुम्हें टीचर से आगे चलना है, टीचर जो टॉपिक पढ़ा रहा है वो तुम्हें पहले से ही आना चाहिए। मैं तो यही करता था, तब जाके मैं बच पाया था एंडिंग में, जब वो सिलेबस एक बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था और हम कोप अप नहीं कर पा रहे थे। तो कई बच्चे नहीं कर पाए, हम कर पाए क्योंकि हमने पहले से ही टॉपिक आगे चल रहे थे टीचर से। तो क्योंकि मैं हमेशा से सोचता हूँ कि भाई क्यों नहीं चलूँ मैं आगे, अगर मेरे पास टाइम है तो मैं क्यों नहीं चलूँ। आपके पास टाइम होता है, आपको बस निकालना है उसको और आप आगे चल सकते हो, बहुत ईजी होता है, बस आपको अपने आप के अंदर दम रखनी है, डिटर्मिनेशन रखना है।
अब कई महान आके बोलेंगे कि यार कैसे इतना हम सिलेबस टाइम पे कर पाए, सिलेबस तो सिलेबस सिर्फ पढ़ना नहीं है, ऊपर से इतना कुछ रटना भी पड़ता है। एक तो Chemistry की inorganic, organic के इतने रिएक्शन सीरीज, सब कुछ कैसे रटें।
तो डरना किसी चीज़ से नहीं है, ठीक है, डरना किसी चीज़ से नहीं है। inorganic तुम आराम से याद कर पा रहे होगे, तुम्हें बस कैम हैक बनाना है। कैम हैक क्या होता है, तो तुम्हें एक्टिव रिकॉल की प्रोसेस का इस्तेमाल करना है। एक साइंटिफिकली बेस्ड टेक्निक है पढ़ने की, वो होता है एक्टिव रिकॉल। आप जब पढ़ रहे होते हो तो आप अपने आप से पूछो सवाल, ठीक है। आप एक जैसे आप पढ़ रहे हो inorganic, आप एक कॉपी बनाओ, उसमें आप क्वेश्चंस लिखते जाओ, जो भी आपको पॉइंट लग रहे हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको एक आइडिया हो जाएगा विद टाइम कि किस टाइप के सवाल पूछे जा रहे हैं।
NEET में कैसे कैसे NCERT से सवाल उठाए जाते हैं, वो आप उस टाइप से क्वेश्चन बना रहे हो कि true false, fill in the blank, one word, और उसके बाद आप वो कॉपी पढ़ोगे तो आपको वो क्वेश्चंस पढ़ने हैं और आंसर खुद ब खुद देना है। तो नहीं दे पाओ तो आपको एक आंसर आप लिख सकते हो बगल में, और मतलब अगले 2-3 पेज बाद, जिससे कि उस पेज पे ना हो जिस पेज पे क्वेश्चन हो। और इस तरीके से आप कर पा रहे होगे। मैंने एक वीडियो भी बना रखी है स्पेशली कैम हैक के ऊपर, तो वो उसमें मैंने अच्छे से समझा रखा है।
यार सिर्फ बोला नहीं है, सच में तुम्हारे क्लास इलेवेंथ स्टार्ट से लेकर तुम्हारे NEET एग्जाम में बैठने तक के सारे डाउट, सारे क्वेश्चंस क्लियर होने वाले हैं। अब तुम्हारे आगे डाउट आ रहा होगा कि यार सब पढ़ लेंगे, ठीक है, सब याद कर लेंगे, कैम हैक बना लेंगे, बट रिवाइज कैसे करेंगे एंड में, रिवीजन कैसे करना है।
तो एक बात ध्यान रख लेना, जितने भी लोग NEET की तैयारी कर रहे हैं, जेई की तैयारी कर रहे हैं, तुम्हारा पेपर, तुम्हारी फ्यूचर केवल 3 घंटों से डिसाइड होने वाला होगा, जो 2 साल बाद तुम्हारा पेपर हो रहा होगा। उस टाइम पे तुम्हें याद होगा जो तुमने अभी पढ़ा है वो चीज़ मैटर करती है केवल। तो क्या होता है कि हम इलेवेंथ पढ़ते हैं, हम लोग आइडिया लेते हैं इलेवेंथ का, लेकिन हम जो कई सारी चीज़ें भूलते जा, जाते हैं और एक साल बाद हम भूल जाते हैं, ठीक है, और 2 साल बाद तो और भी भूल जाते हैं। तो उसके लिए हमें रिवीजन करना होता है। अब रिवीजन के लिए क्या करते हैं लोग, किताबें पढ़ना फिर से शुरू करते हैं, तो वही NCERT फिर से पढ़ना शुरू करते हैं। नहीं, ये सबसे बेकार तरीका है रिवीजन करने का। आपको बायोहैक बनाने की जरूरत है। बायोहैक क्या होता है कि आपने चैप्टर पढ़ा, जैसे मैंने कैम हैक बताया वैसे ही, तो आपने मान लो NCERT का चैप्टर पढ़ रहे हो, उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपको एक कॉपी पे लिखने लेने, true false, fill in the blank और वन वर्ड के फॉर्मेट में। तो आपको ऐसा करना है कि मान लीजिए आपने 2 पेज पढ़े, तो 2 पेज, मान लो कि 10 पेज का चैप्टर है तो 2 पेज पढ़े और उसके मान लो 30-40 क्वेश्चन बना लिए, क्वेश्चन बना लिए, उसके बाद रुक जाना है 2 पेज पढ़ने के बाद। अब वो क्वेश्चन के आंसर देना है अगले 2 पेज में, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब 40 क्वेश्चन बनाए, 40 क्वेश्चन के आंसर। तो क्या होगा कि पहले आपने एक बार पढ़ा, पढ़ने के बाद आप साथ साथ में क्वेश्चन बनाते जा रहे हो, उस 2 पेज को पढ़ने के बाद आपने फिर आंसर लिख दिया, तो आपका रिवीजन हो गया तुरंत की तुरंत। तो आपने डबल बार पढ़ लिया। और क्योंकि साइंटिफिकली प्रूवन है कि आधे से 1 घंटे के इंटरवल में अगर हम सेम चीज़ फिर से पढ़ते हैं तो हमारा जो रिटेंशन स्पैम है हमारे दिमाग में वो बहुत ऊपर चले जाता है। मतलब कि हम जो भूलने का कर्व है वो एकदम से काफ़ी अच्छा लेवल पे चले जाता है कि हम भूलते कम हैं, ठीक है। तो ये टेक्निक तो अप्लाई करनी ही करनी है, और यही टेक्निक की वजह से I was able to crack NEET and JEE.
अब आए ना लाइन पे।
यार अगर तुमने ये सारी बातें अभी तक ध्यान से सुनी है तो प्लीज टिप टू बॉटम पूरी बातें फॉलो करना है, क्योंकि सच में इलेवेंथ में 90% लोग का बैकलॉग्स आ जाते हैं, ट्वेल्थ में उनको कोर्स कंप्लीट करना पड़ता है, इलेवेंथ का जो जो चैप्टर बच जाता है। बट तुम्हें ऐसा नहीं करना है, पूरा इलेवेंथ अच्छे से करना है। और हाँ, सिर्फ इलेवेंथ नहीं, इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों का मिला के तुम्हारी NEET की जर्नी बनती है। तो सारे क्वेश्चंस हमें इस वीडियो में इंक्लूड करने हैं। तो क्लास ट्वेल्थ में तुम्हारे क्या क्या क्वेश्चन आएंगे, बेसिक क्वेश्चन जिसका आंसर तुम्हें अभी से जान लेना काफी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला सवाल, boards class twelfth versus NEET, क्योंकि बोर्ड्स में तुम्हारे सब्जेक्टिव आंसर लिखना होता है तुम्हें, और वहीं NEET में तुम्हें ऑफकोर्स करने पड़ते हैं एमसीक्यूज, तो कैसी स्ट्रेटजी होगी, कैसे अलग अलग पढ़ना पड़ेगा, क्या करना है बताना यार।
देखो प्रेशर व्रेशर लेते हैं जिनका कुछ नहीं होता है, ठीक है। प्रेशर कभी नहीं लिया मैंने किसी भी चीज़ का, तो प्रेशर तो पहले लेना बंद कर दो। अब बोर्ड्स और NEET, तो बोर्ड्स बहुत सिंपल हैं, ठीक है। बोर्ड्स के लिए तुम बस आखिरी के एक दो महीने चिंता करना, अभी तुम्हें स्टार्टिंग में चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और जैसे ऐसा तुम अच्छे से NEET के लिए पढ़ोगे, फिजिक्स Chemistry बायोलॉजी बोर्ड में पूछनी है, वो यहीं पूछनी है। बाकी इंग्लिश तुम पढ़ ही सकते हो आखिरी के एक महीने के अंदर, मैंने पूरे साल नहीं पढ़ी थी इंग्लिश। और दूसरा physical एजुकेशन लेते हैं काफ़ी सारे बच्चे, तो वो भी तुम आराम से कर सकते हो लास्ट में। मैं तो बल्कि मैथ्स लिया था और तो, तो भी मैंने कर लिया था, तो इसलिए ऐसा कुछ देखो मैं कहूँगा कि आराम से पढ़ो, NEET पे फोकस होके, बोर्ड की चिंता मत करो, बोर्ड तुम निकाल लोगे, बस आखिरी के एक दो महीने तुम्हें देखना होगा, तुम तब देख लोगे।
अरे भैया ठीक है, ये सब तो आपने बता दिया कि हाँ सिर्फ दो महीने में हो जाएगा, लास्ट के कुछ टाइम में हो जाएगा बोर्ड्स, बट करना क्या है उस लास्ट के महीनों में, ये एक स्ट्रेटजी बता दो।
बोर्ड्स के लिए तो मैं कहूँगा कुछ ऐसी किताबें आती हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की किताबें आती हैं और बाकी पेपर्स लगाने होते हैं बोर्ड्स के लिए, प्रीवियस ईयर पेपर लगा लो, सैम्पल पेपर लगा लो, बस काम हो जाता हो जाएगा तुम्हारा। तो मैं बस उनका तरीका तुम्हें आना चाहिए कि किस तरीके से सब्जेक्ट में लिखना है, बाकी तुम्हें आता तो है ही अगर तुमने NEET की अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो, तो कोई दिक्कत नहीं आती बोर्ड।
यार मैं भी तुम्हें बता दूं कि हाँ रियलिटी टेलिंग कि टेंथ बोर्ड जितना आसान तो नहीं होता, क्योंकि सिलेबस ऑफकोर्स बड़ा होता है क्लास ट्वेल्थ का, बट बोर्ड एग्जाम्स ही होता है। जैसे टेंथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, उसी तरह ट्वेल्थ में भी रिपीट होते हैं। तो प्रीवियस ईयर तुम एंड में लगाओगे तो काम तुम्हारा हो जाएगा। बट अब देखो यहाँ पर पूरा हमारा प्लान बनाना है हमें NEET तक का। तो बोर्ड्स है, बोर्ड्स हो गया, ओके। बोर्ड्स के बाद कुछ टाइम मिलता है तुम्हें, अब उस टाइम में तुम्हें क्या करना है स्पेशली NEET के लिए।
आफ्टर बोर्ड टू और थ्री मंथ्स में अब वो तुम पे डिपेंड करता है तुम्हें क्या करना चाहिए। अगर तुम्हारा सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है तो पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करो, ठीक है। कई बार सारे बच्चे मैंने देखे सिलेबस कंप्लीट नहीं होता थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट बच्चों का, तो ये हालत हो जाती है। तुम में से कई सालों की होगी, ये गारंटी है। तो तुम्हें ये अपनी नहीं बनानी है। मैं पर्टिकुलर उस पर्सन को बोल रहा हूँ जो वीडियो देख रहा है। तो मैं ट्वेल्थ खत्म होता है, मैं तो कहता हूँ कि नवंबर तक ट्वेल्थ क्लास जब हो रही होगी तो उसके नवंबर तक तुम ट्वेल्थ ख़त्म कर लेना। उसके बाद मतलब अक्टूबर नवंबर तक, उसके बाद इलेवेंथ रिवाइज करो, जैन तक इलेवेंथ ख़त्म करो। उसके बाद तुम अब इधर आ जाओ अपने बोर्ड पे, फेब में बोर्ड की तैयारी करो, मार्च में बोर्ड दे आओ, उसके बाद मई आएगा, आ, मतलब मार्च में अप्रैल आएगा, अप्रैल में तुम अपना बायो पढ़ो और फिजिक्स Chemistry रिवाइज कर लो, बस अप्रैल के बाद मई में पेपर होता है, तो कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं आती। एक महीने में तुम तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करनी ही है, मतलब लास्ट के जो बोर्ड के बाद जब आओगे, मान लो दो तीन महीने बचते हैं अगर, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और रिवीजन और टेस्ट जितने लगा सकते हो, हफ्ते के दो टेस्ट लगाओ, तीन टेस्ट लगाओ, इस तरीके से करो उसका। लेकिन एनालिसिस अच्छा होना चाहिए। मैं कहता हूँ टेस्ट कम लगाओ बट एनालिसिस अच्छा करो। ऐसा एनालिसिस करो कि जब वो टेस्ट फिर से तुम लगाओगे 720 में से 720 आने चाहिए, ठीक है, ऐसा एनालिसिस होना चाहिए। और एक कॉपी बनाओ, जब भी टेस्ट का कोई करो तो उसका एक जितनी भी गलतियाँ हैं उसको एक कॉपी में लिखो कि ये टेस्ट नंबर में मैंने ये 20 क्वेश्चन गलत करे, इसमें से ये वाला सिली मिस्टेक से था, ये वाला सिली मिस्टेक से था, ये वाला मेरे को आता नहीं था, ये वाले में मैंने ये गलती कर दी थी, ये वाले में ये कर दी थी। और वो कॉपी बार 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 पढ़ना है, हर हर वीकली हर फोर्टनाइटली उसको रिवाइज कर लेना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बिकॉज मैं तुम्हें एक एक्सपीरियंस से बता देता हूँ एक बात कि इलेवेंथ का पेपर मान लो तुमने लगाया, उसको एक साल बाद जब तुम ट्वेल्थ में लगाओगे ना, हो सकता है कि तुम वही सिली मिस्टेक जो तुमने इलेवेंथ में करी थी वही ट्वेल्थ में आके फिर से कर दो।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
अरे, अरे बेटा रुक जाओ, खत्म नहीं हुआ अभी। देखो यार अभी तुम्हारा इलेवन ट्वेल्थ हो जाएगा, सब हो जाएगा, बट स्टार्टिंग से एंड तक तुम्हें एक बात ध्यान रखनी है कि सबका होता है यार NEET, कई हजार कई लाख बच्चों का भी होता है प्राइवेट अगर मिला दें तो, तो सबका होता है, तुम्हारा भी हो सकता है। इसी पर एक दो मिनट का मैसेज है पार्थ का, ये तुम ध्यान से सुन लो।
ओ भैया आओ, कहाँ रह गए? ओ पार्थ भैया टॉपर, ओ इधर आओ।
तो यही है मेरा एक्सपीरियंस। मैं कहूँगा कि टेंशन नहीं लेना है, अप्स एंड डाउन्स आएंगे। इस चीज़ को जितना तुम छोटा बनाओगे अपने दिमाग में उतना तुम बेहतर कर पाओगे। कई लोग क्या है इसको बहुत बड़ा बना लेते हैं कि ये तो हमारी ज़िंदगी का सवाल है, इसके बिना तो कुछ नहीं हो पाएगा, हम खत्म हो जाएंगे। टेंशन इतना लेवल का ले लेते हैं कि क्या बताऊँ। नहीं, तुम्हें पढ़ना है बस, उसको मज़े से पढ़ो। सामने क्या बढ़िया बात कर रहा है साइंटिस्ट है बेचारे ने कितने बढ़िया बढ़िया सोच समझ के चीज़ें करी हैं, अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल किया, उसकी क्रिएटिविटी को अप्रिशिएट करो, उसको समझो और उसके साथ जियो, ठीक है, तो मज़ा आएगा तुम्हें भी। वो लोग जिन्होंने बनाई है किताबें वो कोई दुश्मन थोड़ी हैं, वो कोई दूसरे प्लेनेट से थोड़ी आए हैं, वो भी अपन जैसे ही हैं, बस वो दुनिया को एक तरीके से देखते हैं, उस तरीके से एक बार देखने की सोचो, तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा, तुम्हें लगेगा यार क्या बात है। तो इसी तरीके से बस देखना होता है और चीज़ें बहुत तेज़ी से हो रही होती है, बहुत जल्दी हो रही होती है। दो रीज़न थे जिसने मेरी रैंक लाई, मैं बता देता हूँ। एक था मेरा पढ़ाई की तरफ इंटरेस्ट और दूसरा था मेरा आगे आने का वो एक कि मेरे को टॉप करना है, मेरे को अच्छे नंबर लाने हैं, मेरे को अपने दोस्त से ज़्यादा नंबर लाने हैं। तो ये दो चीज़ें होती हैं, एक तो इंटरेस्ट, दूसरा आपकी ईगो कहते हो या मतलब जो भी चीज़ है कि मतलब वांट कि आपको एक चीज़ चाहिए, इसके बिना काम नहीं चलेगा। तो ये दो चीज़ें ही बस मोटिवेट करती हैं, बाकी दुनिया में कोई चीज़ आपको मोटिवेट नहीं करेगी। तो बाकी आपके पेरेंट्स वगैरह हैं वो आपको मोटिवेट करेंगे, ये है बस, और बाकी तो बस इतना ही था। तो अच्छे से करो अपनी इलेवन ट्वेल्थ की प्रिपरेशन अच्छे से करो, और मेरे चैनल भी है वहाँ पे भी मैं कराता हूँ, तो वहाँ पे भी आ सकते हो। And thank you for Akshay for inviting me on your channel, काफ़ी अच्छा लगा। एंड तब तक के लिए बाय।
यार दो साल हैं तुम्हारे पास, दो साल पूरा अच्छे से इन्वेस्ट करो, अच्छे से इन्वेस्ट करो, वेस्ट नहीं इन्वेस्ट करो, और सच में सिलेक्शन होता है। तुम ये सारी बातें ध्यान रखना। और इस चैनल पर काफ़ी कुछ आने वाला है तुम्हारे लिए, तो नोटिफिकेशन वाली घंटी छेड़ देना। और तब तक के लिए क्या जाना, जा पढ़ ले।